Hey everyone, welcome back to YouTube channel JK Paramedical Info. यहाँ पर आपकी जो है वो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग आपकी ख़त्म हो चुकी है, जो कि आपकी थी 12th base paramedical diploma courses 2024 के लिए। जितने भी कैंडिडेट थे फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में, जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया, जो कैंडिडेट रह भी गए, जिन्होंने नहीं भी पार्टिसिपेट किया, जिनको नहीं भी पता चला, उनको may be second round counselling में जो है वो चांसेस जो है वो मिल सकते हैं काउंसलिंग के लिए। बट यहाँ पर अभी बात की जाएगी फर्स्ट राउंड काउंसलिंग जितने भी कैंडिडेट्स ने यहाँ पर अटेंड किया, अपने अपने रिस्पेक्टेड कॉलेजेस अलॉट हुए उनको, जो जो उन्होंने अपने रैंक के हिसाब से काउंसलिंग के लिए जाते रहे, उनको कॉलेज मिलते रहे, जो जो कॉलेज अपने प्रेफरेंसेस में दिए। आपकी जो है वो एक final selection list out हो चुकी है। इसमें हम सारी बातें करेंगे, आपको कब कब जाना है Admission के लिए, डॉक्यूमेंट कौन कौन से चाहिए और किस तरह से आप अपना कॉलेज और अपना कोर्स इसमें देख सकते हो। ठीक है, सबसे पहले तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं कि आपकी जो लास्ट डेट रहने वाली है Admission की, वो रहने वाली है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ द अक्टूबर। आपके पास में टोटल फाइव डेज़ हैं Admission के लिए। ठीक है, आपको जो है वो आज सिक्सटीन है, कल सेवनटीन से जो है वो आपको चले जाना है Admission के लिए। आपको जो कॉलेज अलॉट होगा, आगे आपको मैं बता दूंगा कॉलेज आपको किस तरह से देखना है अपना। ठीक है, और ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर से पहले पहले आप sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty holiday अगर कोई है तो उसको छोड़कर आपको जो है वो ट्वेंटी वन तक जा सकते हैं Admission के लिए अपने अपने रिस्पेक्टेड कॉलेज आपको कॉलेज अलॉट होगा विद रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स। आपको जो अपने साथ कुछ डॉक्यूमेंट्स जो है वो कैरी करने पड़ेंगे, अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं। सबसे पहले तो आपको जो है वो डोमिसाइल सर्टिफिकेट लेकर जाना है। ठीक है, अगर आप जम्मू एंड कश्मीर यूटी के हैं, अगर आप लद्दाख यूटी के हैं तो आपका जो एसटी सर्टिफिकेट है वही आपका जो है वो माना जाएगा डोमिसाइल सर्टिफिकेट। ठीक है, देन आपको लेकर जानी है ट्वेल्थ ट्वेल्थ की मार्क मार्कशीट लेकर जानी है। ठीक है, ट्वेल्थ का डिप्लोमा लेकर जाना है। देन उसके बाद में अगर आपने किसी कैटेगरी से अप्लाई किया था, ओबीसी है, एसटी है, एससी है, एएलसी है, ठीक है, कोई भी अगर आपके पास में कैटेगरी है जिससे आपने सिलेक्शन ली है या फिर जिसके बेसिस पर आपको कोई कॉलेज सीट मिली है, वो आपको जो है वो अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट भी अपने साथ लेकर जाना है। ठीक है, देन आपकी डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट जो कि आपका माना जाएगा टेंथ की मार्कशीट को। ठीक है, टेंथ की मार्कशीट, टेंथ का डिप्लोमा, ट्वेल्थ की marksheet, twelfth diploma, then domicile certificate, Aadhaar card अपना आप साथ रख सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल अपने जो फोटोग्राफ्स हैं, ठीक है, पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ्स, वो भी आपको अपने साथ रखने हैं और आपको जो है वो कुछ अपने साथ में फ़ी कैरी कर लेनी है। ठीक है, बाकी जो फ़ी रहेगी वो तो आपको अपने कॉलेज से ही पता चलेगा किस कोर्स के लिए कितनी फ़ी आपको जो है वो Admission फ़ी सबमिट करवानी है। गवर्नमेंट की अलग है, प्राइवेट की अलग है, बट आपको अपने साथ में कुछ फ़ी जो है वो कैरी करनी है। इसके अलावा और कोई सर्टिफिकेट्स जो हैं वो अगर आपसे मांगे गए हैं, किसी कॉलेजेस में जो है वो मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट मांगा गया है, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाएंगे सिंपली आपको मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट जो है वो कई कॉलेज वाले अगर मांगेंगे, आप पहले जाएंगे Admission के लिए, अगर आप कल ही जाते हैं, अगर कॉलेज वाले आपसे वो डिमांड करते हैं उस डॉक्यूमेंट की, तो आपको जो है वो वहाँ पर देना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पर मेंशन है any other certificate required by the college in accordance with the rule. ठीक है, वो कोई भी आपसे डॉक्यूमेंट मेडिकल फिटनेस मांग सकते हैं, कुछ आधार कार्ड मांग सकते हैं, फोटोग्राफ्स हो गए, आपके फैमिली फोटोग्राफ्स हो गए, जो भी डॉक्यूमेंट वो मांगेंगे आपको वो उनको देने पड़ेंगे। ठीक है, तो ये थी डॉक्यूमेंट्स वाली सारी बात। अब आपको जो है वो आ, किस तरह से जाकर जो है वो देखना है, आपको Admission प्रोसेस जो है वो जल्दी से जल्दी अपना कंप्लीट कर लेना है। इसके बाद में आपको कोई चांस नहीं मिलेगा Admission के लिए, ठीक है। देन यहाँ पर आ जाते हैं नीचे, आपका इस पीडीएफ को स्क्रॉल डाउन करेंगे सबसे पहले, ठीक है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद में ये पीडीएफ आपको जो है वो ऑफिशियल वेबसाइट पर भी मिल जाएगी, अदरवाइज़ जो है हम अपने Telegram चैनल पर भी अपलोड कर देंगे। सबसे पहले अगर आप देखें इस तरह से आपका सीरियल नंबर मेंशन होगा, रोल नंबर मेंशन होगा, आपका नेम मेंशन होगा, देन आपकी कैटेगरी मेंशन होगी, जो मैंने आपको बताया कैटेगरी सर्टिफिकेट आपको अपने साथ लेकर जाना है। यहाँ पर आपका रैंक मेंशन है, ठीक है। रैंक की तो कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पर, बट आपका जो डिसिप्लिन है किसमें आपने जो है वो Admission ली है, ओटी टेक्नीशियन है, एनेस्थीसिया है, आईएसएम फार्मासिस्ट है, ओटीटी टेक्नीशियन है, मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नीशियन है, मेडिकल असिस्टेंट फार्मासिस्ट है, लैब टेक्नीशियन, डेंटल, एक्सरे, इस तरह से आपका जो है वो अपने नेम के आगे जो है वो कोर्सेज मेंशन होंगे। और यहाँ पर आपका इंस्टीट्यूशन मेंशन होगा, ठीक है, कि किस इंस्टीट्यूशन में आपको जाना है, किस इंस्टीट्यूट में आपको Admission के लिए जाना है। गवर्नमेंट एमटी स्कूल श्रीनगर है, श्रीनगर है, अनंतनाग है, कुपवाड़ा है, ठीक है, बारामूला है। इस तरह से आपके नेम के आगे आपका कोर्स और आपका जो है वो कॉलेज नेम इस तरह से मेंशन होगा, ठीक है। इस पीडीएफ के टोटल 65 पेजेस हैं, आप इस तरह से स्क्रॉल डाउन करेंगे, ठीक है, अगर इस पीडीएफ को अपना नेम आपको मिल जाएगा, ठीक है। और एंड तक भी अगर आप चले जाएंगे तो टोटल आपके जो है वो 1495 कैंडिडेट्स हैं जिनको जो है वो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में सीट्स मिली हैं और कोर्सेज़ यहाँ पर उनको मिले हैं। इसमें आ, सारे गवर्नमेंट कॉलेजेस में सीट्स नहीं भी हैं, कुछ को प्राइवेट कॉलेजेस भी मिले हैं, कुछ को जो है वो इसमें गवर्नमेंट कॉलेज भी मिले हैं, ठीक है। मोस्टली अभी फर्स्ट राउंड में जो है वो आपको गवर्नमेंट ही देखने को मिलेंगे। देन प्राइवेट कॉलेजेस में भी काफ़ी सारी सीट्स पेंडिंग है जो कि सेकंड राउंड काउंसलिंग में कैंडिडेट्स को मिल सकती हैं। तो ये थे आ, आपका पूरा अपडेट, ठीक है। इसके अलावा अगर किसी को कोई भी आ, कुछ भी पूछना हो, कुछ भी क्वेरी हो किसी की, comment box is your, drop a comment below, ठीक है। हमारे साथ पहली बार जुड़ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन कॉल पे सेट रखेंगे, लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को मिलते रहेंगे। WhatsApp channel is there, Telegram channel is there, link below in the description, ठीक है, ज्वाइन कर लेना। Thank you so much.